नमस्कार दोस्तों, welcome to the channel Banking Bandhu. आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि अगर Bank Of Baroda में आपको अकाउंट खुलवाना है जो कि मिलिट्री सैलरी अकाउंट जिसे हम कहते हैं, वो खुलवाने के लिए क्या-क्या फायदे मिलेंगे, कौन एलिजिबल है, कैसे अकाउंट खोलेंगे, सब आपके साथ इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। Military salary account, Baroda military salary account. दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम आपके लिए ऐसी ही वीडियोस रोज अपने चैनल पर लेकर आते हैं जो आपको आर्थिक फायदा देंगी, फाइनेंशियल डिसीजन लेने में आपकी मदद करेंगी। जैसे कि बैंकिंग से रिलेटेड वीडियोस होती हैं, फाइनेंस, इंश्योरेंस, इन्वेस्टमेंट, सारी ऐसी वीडियोस जो कहीं ना कहीं आपको आर्थिक फायदा देंगी। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो जो कि है बड़ौदा मिलिट्री सैलरी अकाउंट। ये उन लोगों के लिए है जो हमारे डिफेंस पर्सोनेल है। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कि ये मिलिट्री जो सैलरी अकाउंट है वो कौन खुलवा सकता है। Military salary account, Baroda military salary account, इसे कौन खुलवा सकता है? अगर आप इंडियन आर्मी में हैं, Indian air force, Indian navy या फिर इंडियन कोस्ट गार्ड, तब आप ब-, Bank Of Baroda में खुलवा सकते हैं अपना मिलिट्री सैलरी अकाउंट। इसके फायदे क्या-क्या होते हैं दोस्तों? बैंक हमेशा जो डिफेंस पर्सोनल होता है उनको ऑनर करने के लिए इस तरह का आपको फैसिलिटी देता है कि अलग से एक क्राइटेरिया है, जैसे इसका नाम दिया हुआ है मिलिट्री सैलरी अकाउंट, तो ये अलग से आप लोगों के लिए फैसिलिटी है। काफी सारे फायदे इसमें बैंक आपको देगा। सबसे पहला फायदा जो है वो है पर्सनल एक्सीडेंटल इंश्योरेंस। फ्री में आपको एक्सीडेंटल इंश्योरेंस मिल रहा है। अगर, अ, डेथ के केस है तो डेथ के केस में आपको 50 लाख रुपीस का कवर रहेगा आपका इंश्योरेंस का, जो एक्सीडेंटल इंश्योरेंस है उसमें 50 लाख का आपका कवर रहेगा। डेथ नहीं होती लेकिन परमानेंट टोटल डिसेबिलिटी है तो 40 लाख का कवर है, पार्शियल डिसेबिलिटी पे 20 लाख का है। और अगर आपकी डेथ एयर एक्सीडेंट के थ्रू होती है तो जो कवर है वो 100 लाख यानी कि 1 करोड़ रुपए का इंश्योरेंस उसमें बैंक आपको देती है। और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं दोस्तों, जैसे अगर आप पेंशनर हैं, अगर आप डिफेंस पर्सनल पेंशनर हैं यानी कि आप रिटायर हो चुके हैं, तब भी आपके लिए बैंक ने फायदे दिए हुए हैं इस तरह के अकाउंट में। जैसे कि आपके लिए जो पर्सनल एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवरेज है वो 40 लाख है, टोटल डिसेबिलिटी पे भी 40 लाख, पार्शियल डिसेबिलिटी पे 20 लाख है। नेक्स्ट देखते हैं, रिटेल लोन्स में आपको क्या-क्या फायदे मिल सकते हैं? रिटेल लोन्स का मतलब होता है जैसे housing loan, personal loan, car loan, इन्हें हम रिटेल लोन्स कहते हैं। तो इसमें बैंक आपको क्या-क्या फायदे दे सकती है? पहली बात तो अगर आप चाहते हैं कि आपको ओवरड्राफ्ट मिल जाए, ओवरड्राफ्ट का मतलब है जितना आपके अकाउंट में बैलेंस है आप उससे ज्यादा विड्रॉ कर सके। तो अगर आपका Bank Of Baroda में मिलिट्री सैलरी अकाउंट है तो बैंक आपको तीन लाख तक ओवरड्रॉ करने देगा। दूसरा, हंड्रेड परसेंट वेवर है प्रोसेसिंग चार्जेस पे। किसी भी तरह का आप होम लोन लेते हैं, जैसे कि हाउसिंग लोन है आपका, यानी home loan, auto loan, education loan, personal loan, किसी भी तरह का आप लोन लेते हैं तो आपके लिए हंड्रेड परसेंट वेवर है प्रोसेसिंग चार्जेस पे। बैंक आपसे कोई भी चार्ज नहीं लेगा लोन को प्रोसेस करने के लिए। रेट ऑफ इंटरेस्ट में क्या फायदा मिल सकता है आपको? तो रेट ऑफ इंटरेस्ट में आपको पॉइंट टू फाइव परसेंट का कंसेशन देगा। अगर आपका ऑलरेडी होम लोन चल रहा है, उसके बाद आप ऑटो लोन ले रहे हैं तो पॉइंट टू फाइव परसेंट उसमें बैंक आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट में कम कर देगा। कुछ और एटीएम रिलेटेड बेनिफिट्स हैं। आप एटीएम से अनलिमिटेड फ्री ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। जो दूसरे बैंक के एटीएम होते हैं उन पे नॉर्मली लिमिटेड ट्रांजैक्शंस ही अलाउड होते हैं। उन लिमिटेड ट्रांजैक्शंस के बाद कुछ ना कुछ बैंक चार्ज करता है। तो आपके लिए जो ये ट्रांजैक्शंस हैं वो अनलिमिटेड हैं। अनलिमिटेड फ्री ट्रांजैक्शंस आप कर सकते हैं। वीजा प्लेटिनम डेबिट कार्ड आपको लाइफ टाइम फ्री मिलेगा। वैसे आपको जो डेबिट कार्ड, एटीएम कार्ड होता है उसका ईयरली चार्ज देने पड़ते हैं, यहां आपके लिए लाइफ टाइम वो फ्री है। उसके अलावा डेबिट कार्ड की लिमिट जो है पचास हजार तक आप Bank Of Baroda के एटीएम से विड्रॉ कर सकते हैं। दूसरे बैंक के एटीएम से एज पर आरबीआई रेगुलेशन, यानी ये रेगुलेशन जो है वो टाइम टू टाइम बदलती रहती है, तो जिस तरह की रेगुलेशन होगी उतना पैसा आप विड्रॉ कर पाएंगे। आपकी पीओएस यानी पॉइंट ऑफ सेल जो होते हैं, जो स्वाइप करते हैं आप कार्ड, जैसे पेट्रोल पंप पे या मॉल में, वो स्वाइप करने पे आप दो लाख तक खर्च कर सकते हैं अपने एटीएम कार्ड से। बाकी जो अदर बेनिफिट्स हैं वो हैं नेफ्ट आरटीजीएस फ्री में कर सकते हैं। वैसे आपको कमीशन भी देनी पड़ती है नेफ्ट आरटीजीएस करने पे। अगर आपका मिलिट्री अकाउंट है, मिलिट्री सैलरी अकाउंट है, तो आपके नेफ्ट और आरटीजीएस में कोई चार्जेस नहीं लगेंगे। Mobile banking, internet banking free of cost रहेगी। डीडी या बैंकर चेक बनाते हैं तब भी आपको कमीशन नहीं देनी पड़ेगी।
क्रेडिट कार्ड में क्या फायदे हैं? आपको life time free credit card दिया जाएगा। एक्सीडेंटल एयर इंश्योरेंस भी इस क्रेडिट कार्ड के साथ जुड़ा होगा। लाइफ इंश्योरेंस फैसिलिटी दी जा रही है, लेकिन उसके लिए सिर्फ एक एलिजिबिलिटी है कि आपकी जो उम्र है वो 18 से 70 के बीच में होनी चाहिए, तो Bank Of Baroda आपको फ्री लाइफ इंश्योरेंस फैसिलिटी भी दे देगा। जैसे कि आपको हमने बताया था कि free remittance NEFT RTGS free of cost है, mobile banking, internet banking, demand draft ये सब फ्री ऑफ कॉस्ट है। लॉकर अगर आप Bank Of Baroda में खुलवाते हैं तो 50% डिस्काउंट है लॉकर रेंट पे। अगर डीमैट अकाउंट मेंटेन किया हुआ है तो उसके आपको कोई चार्जेस नहीं देने हैं। अगर ट्रैवल कार्ड या गिफ्ट कार्ड लेते हैं तब भी 75% उसमें वेवर है। तो ये कुछ थे फायदे Bank Of Baroda में मिलिट्री अकाउंट खुलवाने के। अगर आपको कोई भी और डाउट है तो आप जो ऑफिशियल वेबसाइट है Bank Of Baroda dot com या Bank Of Baroda dot in, इस पे जाके देख सकते हैं। नीचे हमको कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं, हम कोशिश करेंगे कि आपकी क्वेरीज का जल्दी से जल्दी जवाब दिया जाए। अगर आपको कोई और रेट ऑफ इंटरेस्ट जानना है तो आप हमारे चैनल को विजिट जरूर कीजिए। सारे बैंक्स के वहां पे हमने rate of interest, loan product सब कुछ कवर किया हुआ है। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।